नमस्कार, मद्ध प्रदेश स्टेट फोरेश सर्विस एग्जामनीशन दो हजार बीस इसके अपने इंटर्व्यू की डेट्स अल्रेडी आ चुकी है और जल्द ही आपके जो कॉल लेटर है वो भी डाउनलोड होना इस्टार्ट हो जाएंगे तो अभी जो अपना पीरियड टाइम पीरियड चल रहा है इसमें यह देड़ कुन चल रही है कि हमें क्या पढ़ना है कैसे पढ़ना है कितना और कहां से पढ़ना है जिससे हम लोग अपने इंटर्वियू की तैयारी अच्छे से कर सकें इस तोरान बहुत सारा प्रेसर भी बनता है तो अपने यह जो पोड़कास्ट है और इसके बाद अगर जरूवत पढ़ती है तो एक दो और अगर बनते हैं तो इन सब के दो तीन बेसिक आपजेक्टिव हैं पहला तो यही अब्जेक्टिव है कि कहां क्या कितना कैसे पढ़ना है यह वाली जो आपकी इसू है उन्हें स्वाल्व किया जा सके दूसरा MPPSC का जो इंटर्वियू पैनल है उसके बारे में एक बेसिक आइडिया हो आइडिया होने का परपज यह नहीं है कि भाई मुझे कोई दिवास अपना आया था और मैंने बिल्कुल पूरी प्रोसिजर देख रखी हो और मैं आपको भाई बिल्कुल बता रहा हूं कि आपके साथ क्या होगा शूचर तो नहीं देखा है लेकिन एक मोटा मोटा आइडिया होता है जो मेरे उपर भी थी साथवालों के पास जो हुआ उनकी एक्सपिरियेंस कि लगबग प्रोसिजर स्टेट लेवल पे सेंटर लेवल पे किस टाइप की होती है तो वो एक मोटा माटा जो अनमान देना उसका परपजी ही है कि आप जब वहां पर इंटरव्यू पेनल में जाए तो प्रेसर डिवलप ना हो अधरवाईज होता क्या है कि जब आप वहां इंटरी करते हैं तो उस टाइम पर बहुत जदा हाईपर हो जाते हैं तीन चार पांच मिनट वहां स्टार्टिंग में बैठते हैं तब बहुत जदा बलड प्रेसर होता है रिजल्ट यह होता है कि उसमें आप बहुत सारी आगे पीछे की बातें बोल देते हैं और फिर उन बातों को समालते समालते आपका इंटरव्यू खत्म हो जाता है रिजल्ट यह होता है कि थोड़ा यह लगता है यार इंटरव्यू हमारा खराब हो गया बहुत सारी प्रिपेर नहीं हो पाती हैं बहुत सारी एरिया लूप फॉल छुट जाते हैं तो वहां पर भी लगता है तो फिर मार्क में भी वह इंपक्ट पढ़ी जाता आपकी पूरी इस्टगाल है और लास्ट में आप वहां कमिया छोड़ रहा है तो उस चीज को समझ रहा है जैसे वह कांड अपने ना हो तीसरा ये भी परपस है कि कुछ और चीज़े हैं जैसे आपकी होबीज सौक हैं अब देखो फॉर्म भड़ चुके हैं तो उनमें चैंज करने की कोई आप्सन है नहीं लेकिन आप में से बहुत सारे लोग हैं लगवाग बन फिप्टी प्लस हैं जिनकी होबीज को चक किया जनोंने फॉर्मरा है उनलाइन इन सब में कई लोगों की तो बहुत अठपटी टाइप की होबीज हैं देखो होबीज जो है वो पहली बात हर आदमी के डिबलब हों ये जरूरी नहीं है हम सभी मीडिल क्लास में आते हैं मैजोर्टी लूर मीडिल क्लास में हैं आप सभी का लगवालमोस्ट सेम एकोनॉमिक कंडीशन है इसमें ग्रजुएशन करते करते पहले ही चीज़ां डिवलप नहीं हो पाती है फिर जैसे पिस्टी के प्रपरेशन में गए आप फिल्म में देखते हो म्यूचिक है, सिंगें गए, इको टीरिज्म है तो फिर्स्ट तिंग ये है कि वो पहले कभी था एकडेमिक में वो अभी भी हो जरूरी नहीं है फिर्स्ट तिंग होबी डिवलप हो जरूरी नहीं है बहुत सारे लोगों की नहीं हो पाती है जैसे मेरी कोई होबी डिवलप नहीं हो पाई इसलों का पिरियाट रहा नहीं हो पाई क्या कर दे दूसरा होबी जो सौक है वो हमेशा वही रहे ये जरूरी नहीं है समय के साथ चैंज हो जाता है मालो मैं एकडिमिक्स में था मुझे क्रिकिट खिलना पसंद था ये फिट वाल ये बॉली वाल या गेम या मोवी वास्ट करना पसंद था आठ साल बाद दस साल बाद अब मेरी कंडिसन अलग है उम्र हो गई है तो अब मैं जदा एक्टिविटी वाले काम नहीं कर पाता हूं हो सकता है मुझे बैठ करके सोचना किताब डीडिंग करना पसंद हो तो यह सोच है यह समय के साथ बदल जाते है दूसरे जो होबी सेक्षन है इसमें जनरली वो चीज़े आती है जब आपको फिरी टाइम मिले आपको करना पसंद करें यह नहीं मुझे बलेड डोनेशन पसंद है होबी में लिख रखा है बलेड डोनेशन भाई मतलब क्या है कि तुम्हें जब भी खाली टाइम मिलता है तुम साइकल या टेमपू टेक्सी पकड़कर सरकारी एस्पताल की तरफ दोड़ लगा देते हो भाई साब हमारा कोई खुन निकाल लो यह होबी थोड़ी होगी भाई तो इस टाइब की जो है अटपटी ना हो पताने का परपस यह नहीं है आपने जो भर दिया ठीक है हो गया वो इस साल के लिए नहीं इन फ्यूटर आगे भी क्योंकि आप मैंसे लगवग 30-40% वो एस्परेंट से जो नेक्स येर फ़र दे रहा है 21 का तो जब होबी से आप लिखें तो कम सकम एटलिस्ट थोड़ा जबरजस्ती ना करें दूसरा होबी लिखना क्यों जरूरी है देखो भाई आपके बेसिक जो डाटा है आपका और अकले 50 का सेम होता है लगवग क्या पूछा जाए आपसे होबी से एक ऐसा एरिया होता है जहां हमें पूछने के लिए अपसन बिर जाता है वहाँ पर आपसे बहुत कुछ पूछा जा सकता है अगर आप लिख दोगे तो क्या है वो एक ऐसा एरिया है देखो आप इंटर्विव देने हमारे ग्राउंड में आये हो हम यहाँ पर दो तीन लोग बैठे होते हैं और बढ़ापे में आ चुके होते हैं जो इंटर्विव पेनल है वो सब किसम रिटार्मेंट इस पे पहुंच चुके है तो फरस्ट तिंग आप उन्हें बेवकूप बनाने की तो कोसिस करिये नहीं उन्हें बहुत experience है वो मुह पर नहीं बफ मौलेंगे लेकिन उन्हें पूरी समझ होती है कि आप कहां खिल रहे हो आप उनके प्लेट फॉर्म पे खिल रहे हो वो अपने प्लेट फॉर्म पे तुम्हें खिला रहे है तो आप वहाँ एक लेबल से जड़ा अगे मचाये हिए हॉभी ऐसा एरिया है जहां आपने अपना प्लेट फॉर्म लगाया है और उन्हें वहां खिला रही हुँ तो हॉभी एक ऐसा एरिया होता है जहां सबसे जड़ा आप स्ट्रॉञ होते हो जहां आप पहले से बहुत कुछ प्रिपेर कर सकते हो तो अगर होबी है आपकी तो आप उसे बिलकुल मैंसन करिये वो आपके लिए एक टाइप से कोर का काम करती है जहां आपके लिए सबसे पॉजिटिव एडिशन मिल जाता है और अगर नहीं है तो फरिया एक अलग बात है आप मैंसन ना करिये उसे लेकिन जबर जस्ती की नहीं और अगर कर ही दी है तो फर उसके बारे मैं प्रिपेर करिये बहुत सारी जगह लोगों की होबी इस टाइप से जैसे एलेक्ट्रोनिक से रिलेटेड चीज़ें है आईटी में इंट्रेस्टेड है तो आप यह देखिए आपका एकेडमिक्स या होबी जो भी है उसे फोरेस्टी के फिल्ड में कैसे एपलाई किया जाए उन सारी चीज़ों को देखो देखेंगे तो शुरू करते हैं जो भी मुझे बात करनी थी मैंने इन्हें इन्लिस्टेड कर दिया है जिससे मैं आपको सभी चीज़ों के बारे मैं थोड़ा थोड़ा बोल सको हूँ पहला तो एक मुद्दा ये है कि आपको प्रेसर डिबलप ना हो तो जो इंटर्व्यू पैनल है उसकी बेसिक आइडिया रहे जाए आपको कि इंटर्व्यू पैनल कैसा रहेगा स्टेट लेवल पर जनरली हमेशा हो जरूरी नहीं है आपके पैनल में तीन लोग मिल जाएंगे एक ये परसन है जो भी हो मेल फीमेल ये रहेंगे MPPSC के मेंबर में से जो बोर्ड मेंबर है या तो MPPSC के शेर्मेन हो सकते हैं या जो अधर मेंबर हैं उसके बोड़ी में से उन में से कोई हो सकता है यही पैनल को रेगुलेट करेंगे जिससे वो प्रॉपर फंक्सिने कर सके हैं इसके अलावा ये यूजरी दो लोगों को और बुला लेते हैं तो इस टाइप से आपका तीन लोगों का पैनल बन जाता है स्टेट लेवल पर यही बात अगर आप UPSC लेवल पर देखेंगे तो वहां इनका नमबर बढ़ जाएगा चार या पांच लोगों का पैनल हो जाता है अब यहां पर यह जो मेंबर हैं पैनल में इनका बैक्गराउंड क्या होगा देखो बोलने का कुछ भी हो कवर्मेंट कोई भी हो कोई फरक नहीं पड़ता यहां पर इनके में दो तीन फेक्टर काम करते हैं पॉलिटिकल लिंकेज सब कुछ नहीं है लेकिन वो भी कही न कहीं एक फेक्टर काम करती है इनका एकडेमिक बैक्गराउंड परफॉर्मेंस वो भी काम करते हैं तो यह वहां तक पहुँचे हैं यानि कि इन्होंने ठीक ठाक काम किया होगा एसा नहीं है किकी वी कॉलिज के प्रोफिसर को उठा कि भाई तुम हमारी पॉलिटिकल पार्टी से लिंक हो चलो ठीक को पीजुचे में मैंबर बना द taxpayers ऐसा नहीं होता है वो कैसे भी हो पॉलिटिकल लिंकेज एक फेक्टर हो सकता है लेकिन इन्होंने काफी अच्छा काम किया होगा, काफी ब्रॉड लेवल पर काम किया होगा यानि कि इन्हें administrative field का ठीक ठाक knowledge होगा academic से भी जुड़े हो सकते हैं तो means academic जरूरी नहीं जी academic से ही हो administration से भी जुड़े हो सकते हैं जिसने पूरी जिन्दगी पुलिस सेवा में काम किया हो IPS रहा हो, retirement के उसे हमेंबर बना दिया गया हो academic से कोई professor, head, hod, vice chancellor इस टाइब का कोई person रहा हो तो ये academic, non-academic दोनों ही type के हो सकते हैं और अगर ये academic है, यानि कि इनके पास technical इस टाइब की knowledge अपने field की अच्छी होगी और अगर ये non-academic हैं तो administration से होगे, प्रसासिनिक समझ अच्छी होगी इनके दूसरा person है, जो most probably क्योंकि forest service है तो यहाँ पर ये forest department से किसी को बिलाएंगे मान लेजिए यहाँ, DFO बहुत सारे होते हैं starting में तो generally DFO को कम ही पहुचते हैं ज्यादातर case में यहाँ, CF या CCF लेवल के अधिकारियों को बिला लिया जाता है यह थोड़े खाली भी हो जाते है, क्योंकि नीचे DFO के पास workload ज्यादा है थोड़ा CF यह थोड़ा कम हो गया CF यह CCF है तो इसको आप यह मान के चलेजिए कि IFS Indian Forest Service का person है और इनके पास लगवग आठ दस साल का तो अन्भव हो गई अरे कितना भी हो तापसे आप 6-10 साल मान लीजिए 2-3-4 साल जो मेरे साथ में थे 14-15 में जोईन की थी वो अभी तक IFS ही है अभी तक promotion नहीं हो तो time लगी जाता है आप मान लेजिए रहे पांच साल-10 साल का experience है नके पास forestry इनके forestry background से होने की संभावना काम है ज़्यादतर संभावना है कि 50% संभावना है कि यह engineer background से हो 50-60% संभावना की इनजीनियर क्योंकि अगर यह 2015 यह उससे पहले के पास out है तो उस time पे total जो recruitment होती थी उसमें 60-70% के असपास इनजीनियर background की person यहाँ joining करते थे अब वो लगवग 90% तक पहुच गया है पहले काफी अच्छा खासा percentage था तो संभावना की उस background से निकल आए आप मेंसे ज़्यदे तर लोग engineering background से हैं यह भी इस से तो यह भाई आपके academic से question ठीक ठाक पूछ लेगा तो आप अपने academics को पढ़के जाएं बहुत ज़्यदा detail में जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप civil service में यह preparation phase में आए हैं तो आपका academics छोड़े हुए आपको चार पांच छे साल हो सकते हैं दो तीन साल भी हो सकते हैं लंबा time भी हो सकता है तो बहुत ज़्यदा तो नहीं लेकिन कम से कम आप at least इतना देख करके जाएं कि उसमें अगर वो घुस है तो बता ज़्यदा को roughly एक basic idea हो कम सकम पूरे academics का क्योंकि इसका भरोसा नहीं है कि किस ब्रांच से है या civil से है, IT से हो, computer science से हो सकता है ज़्यदा तर civil या technical वाले ही इसमें हो जाते है कामी percentage है अब इसके साथ क्या है? एक तो ये engineering background को handle कर लेते हैं दूसरा forestry का भी इनके पास अच्छा कासा experience होता है forestry मैं आप इने पागल नहीं बना सकते हूँ हाँ मैं मानता हूँ कि इनकी theory कमजोड रहती है जब एक बार आप joining कर लेते हैं तो government भगा थोड़ी देगी तो दो साल जो training चली उसमें सही से ये नहीं पढ़ते हैं लेकिन मौटा माटी knowledge होती है फिर जब ये practically उसमें आ जाते हैं तो अगर इनका 8-10 साल का है तो बहुत कुछ सीख लिया वर्किंग प्लान क्या होता है आपने पढ़ा इनने वर्किंग प्लान पे काम किया है human-animal conflict आप समझ रहे हो पढ़ रहे हो इन्होंने उसे टैकल किया है तो practical knowledge अच्छी खासी है आप से पूछा गया है तेन्दू पत्ते की marketing कैसे करते है आप उसे समझ के बता रहे है forest administration की structure पर अगर कुछ पूछ लिया आपने पढ़ा है इनने उसे देखा है manage किया है तो आप इन्हें forestry या forest department से related चीज़ों पर बेवकुप नहीं मैना सकते है इनके academics यहाँ पर आपको issue create कर सकते है third person है यह संभाव न रहती है कि यह academician generally forestry से कम होते है region एक यह भी हो सकते है कि यह vast बनाने के सक्कर में या cfccf यह दो-तिन चीज़ें area यह handle कर लेता है इसका भी तो कुछ ना कुछ तो subject रही होगा न भाई यह forestry से भी हो सकता है non forestry background का भी हो सकता है जैसे agriculture background से हो forest department forest जो अपना college होते हैं उससे भी होते हैं तो उसमें wild life वाले खाली रहते हैं silviculture और agro forestry wing वाले थोड़े बिजी हैं लेकिन forest utilization वाले minor forest product वो थोड़े फिरी होते हैं और wild life वाले थोड़े फिरी होते हैं तो उससे कोई हो सकता है सामान ने जो college हैं अपने जिवाजी यूनिवर्सटी हैं इन से भी professor हो सकते हैं तो यह जिस region से होंगे जैसे physics chemistry, math, bio इसके होंगे तो यह इधर से आपसे question पूछ सकते हैं तो काफी vast area है इससे आपको एक समझ में आ जाए कि आपको तैयारी किस label के हिसाब से देख के करनी हैं कहां तक आप जा सकते हैं तो first thing एक बाद यहां रखना कि अगर आप चोर हो तो चोर हो अगर आप सिपाई हो तो सिपाई हो यहां पर जबरजस्ती फिकने का काम नहीं करना है दूसरा जैसे interview बगर लेते हैं तो कई student ऐसे आते हैं ते को एक बात और आप हमारे पास आए मोक interview देने के लिए समझ में आ जाता है कि समने वाले को पता नहीं है और दे दनाता है फिक के जा रहा है फिक के जा रहा है तो क्या कर रहा है उससे बोल दें मुह पर भाई तुम गलत फिक रहा है यह है यह नहीं संबब है पैनल वाले आपको समझ में सबको आ जाता है बट वो इग्नोर कर देते हैं ऐसा नहीं कि उन्हें इग्नोर कर दिये तो आपको मार्क दे देंगे मार्क कट जाएंगे आपके उन्हें ये समझ में आ जाता है कि यहां फेक रहा है अगर उन्हें लगा जद ही कर दिये तुमने तो हो सकता है वो उससे काउंटर कोई कोशन पूछ ले नहीं तो वो दूसरे एरिया में चले जाए आप कहीं बीच में बिधा दे आपने स्टाइटिंग में फिका था दो मिनिट बाद पांच मिनिट बाद जब आगे कोई एरिया डिसकर्शन का आएगा फिर उससे रेलेटेड कोशन पूछ लें अपने फिका था पीछे बिद जाऊए तो भाई वो बुड़ापा आगया मैं वही समझा रहा हूं कि उनका 55-65 साल की उमरवाले हैं वो वो हजारों लोगों को इस टाइब से देख चुके हैं 55-55-10,000 कंडिडेट को पढ़ा चुके हैं बहुत लंबा एक्सपीरियंस है उन्हें वो एक टाइब से समझ जाते हैं सामने बाला कहां पर क्या कर रहा है तो चीज़ें अपने हिसाब से आपको पढ़नी हैं समझनी है कई बार ऐसे लोग आते हैं जो मुक इंटर्वियू देते हैं कि वो पूरे इंटर्वियू में कभी उन्होंने सौरी टर्म यूज नहीं किया मैं यहां यह नहीं बोल रहा हूँ कि सौरी सर नहीं पता यह बोलना जरूरी है जहां पर आपको लग रहा है कि मैं गल्त हो सकता हूँ मुझे सही नहीं पता है तो आप वहां रुक जाएए सौरी सर, I have no idea मुझे इसके बारे मैं पता नहीं है मैं आंगे देखूंगा या इसके बारे मैं मुझे प्रॉपर नहीं है साइड मैं थोड़ा बहुत गैस कर सकता हूं लेकिन एक्जक्ट फिकर नहीं है तो आप वहाँ पर एक दू जगा है आराम से टर्म यूज कर सकते हो यह एक टाइप से आपका थोड़ा मैंस यह नहीं है कि आप डाउन हो रहे हैं एक टाइप से आपको यह बता देता कि आप थोड़ा जुक भी सकते हैं जुक हो आप दे रहे हैं बहुत जदा भी नहीं कि आप बिल्कुल जमीन पर लेड़ चाहिए हर बात पर सौरी लेकिन कमस कम जहां जरूवत है वहां जुक जाएए उसमें कोई बुराई नहीं है वो एक टाइप से नॉर्मल देता है यह समझ में आता कि हाँ यह सामने वाला परसन है जरूवत पढ़ने पर अकर सीनियर इसे कुछ कमांड दे रहे है तो अगर कुछ गलत भी है तो ऐसा नहीं है कि यह जुकता ही नहीं है पाने गई नहीं वो जुक सकता है वहां पर वो उसे साब से अड़्जस्ट कंडिसर कर सकता है तो उसके साब से थोड़ा दिखिए अब मैंने मुद्दा है कि जब स्टार्टिंग होती है इंट्रेव्यू की तो उन्हें भी पता होता है कि आप लोग हाइपर हो जाते है तो आपसे एक सिंपल सा टर्म होता है कि अच्छा अच्छे ठीक है आप आओ आओ बिठा लिए आपको आपका नाम बोला और जी आप अपने बारे में थोड़ी बहुत बताईए ये उन्होंने सिंपल एक इंट्रो है जहां आपको थोड़ा नॉर्मलाइज करने के लिए पूछ जिया क्योंकि यहां पर आप अपने बारे में ही बताओगे ज़्यदा प्रेसर नहीं होगा देरे देरे नॉर्मल हो जाओगे तो एक दो मिनिट में फर्स दिंग ध्यान रखिए इंटर्वियू पैनल आपके लिए दिन भर के लिए नहीं बैठा है आपको बारा से पंदरा मिनिट लेगा दस पंदरा बीस पचीस कुष्चन पूछ लेंगे और काम खता है तो वो जो बीस पचीस कुष्चन पूछना वहीं पूरा गेम है आपको दो मिनिट के लिए बोला तो आप दो मिनिट में बेसिक वो चीजे बताईए जहां से आप कुस्चन वो पूछें तो दे सके देखो यहां पर उसने सीधा आपको बॉल दिये है आप किधर गूल करना चाहते हूँ आप जिधर बॉल फैकोगे पूरा इंटर्व्यू पैनल उधरी चला जाएगा आप से जैसे पूछा भाई अपने बारे बताईए तो आप अपने आपको लगता है कि अपकी जो इंसिट्यूट है वो अच्छी है तो थोड़ा बहुत इंसिट्यूट से लिंकेज कुछ पता सकते हूँ आपका नाम, फैमिली बैगराउंड, पापा क्या करते हैं, कहां से हैं, डिस्टिक से फैमिली किस टाइब की है, रूरल है, अर्बन है, किस बैगराउंड की है, एजूकेशन आपका क्या रहा फुरस्टि से कैसा लिंकेज वगर है, थोड़ा बहुत अगर है पहले से, तो बो बता देजिए ये चीज़ हैं, एक्चुल मैं सामने वाले के लिए सीधा सीधा काम करती है, उसे पहले से भाई बोर हो जाता दिनवाले लेके, तो उसने आपने जो फुडर दिया, वहां से वो सीधे कुछ से न उठा लेगा, तो एक सीधा ये रहा, आप अपनी फैमिली बैगराउंड को उस हिसाब से बताईए कि जब आप बता रहे, क्या-क्या बताना है आपको, तो फर उस हिसाब से बैगराउंड में क्या-क्या चीज़े बताईए हैं, उनके बारे में थोड़ा बढ़ लीजिए, जैसे मान लीजे, मैंने बुला कि मैं ग्वालियर से हूँ, तो कम से कम फोड़ा बहुत जो मेरा डिस्टिक है, गॉलियर में क्या-क्या है, पॉलिटिकल जो है, जैसे सिंधिया है, लरेंसिंग तॉमर है, तो ये जो पॉलिटिकल लीडर्शिप है, उनके बारे मैं, पेटलजी थे उनके बारे मैं, हिस्टोरिकल जो डिपलपमेंट हुई है, कौनसी क्रॉप होती है, मांसून में क्या चल रहा है, कौन-कौनसी वेजिटिसन है, पांच-दस एनियमल प्लांट्स के नाम, वो बेसिक आइडिया है, अपने फैमिली वैगराउंड के बारे में होना चाहिए, दूसरा, मेरे फादर क्या करते है, वहाँ पर मैंने ऐक्विप यहां ने उसे सीधा-सीधा एक फोडर दे दिया है, कि हमारे यहां गहूं चाबा लिया होता है, तो वह सीधा वहाँ पर आ सकता है, अच्छा गहूं है, वह रवी की फसल है, या खरीफ की है, यह जायद है, कौन-कौनसी फसल होती है, मिट्टी किस टाइप की है, तो आप क्या प्रॉपर्टी और वहां पर मतलब किस टाइप एक क्रैक आ जाते है, मिट्टी में पानी ज्यादा जाता है, नहीं जाता है, कौन सी वेजिटेशन आसपास के पांच-दस पेड़ों के नाम, वो एक बेसिक आइडिया आपको हो वहां पर है, फिर यह रवी खरीब कौन प्रॉपर्टी क्रॉप है, महनसून, सोयल, रेगर, फिर पौदे, जानवर, भाई बहन का क्या एकड़मिक्स रहा, आपके एकड़मिक्स पर कुश्चन आ जाता है, आपका एकड़मिक क्या है, बियस सी, आईटी से है, मतलब अच्छा भाई, आईटी से हो, ठीक है, अभी क्या कर रहे हूँ, आपने बोला, मैं कोडिंग में हूँ, भाई देखो, कोडिंग में हो, आप तो आपकी, पांचते साल में आप करोडों में खेलोगे, तो फिर, यहां पर यह 35-40,000 की जोब में क्या मिलेगा आपको, तो आप बहुत जो सीज़ा है, आप प्रिजेंट में क्या कर रहे है, फोरेश्ट में क्यों आना चाहते है, इंट्रेस्ट क्यों है फोरेश्ट में, वैलिड रीजन होना चाहिए, ऐसा नहीं कि मैं जबर जस्ती कुछ भी बोले, उस पर सोचो, आप अपने हैंट पर सोचिए, क्योंकि मैं अगर कुछ बता दूँगा, सब के सब वही बोल के आएंगे, आप पहले बोल जाओगे, आपके बाद वाला चार भी वही बोल के आएंगे, वहाँ पर तो उसे ये लगेगा, कि ये सब के सब वही कहीं से कौपी मार के आए, तो आप अपने हैंट पर सोचिए, क्यों करना चाहते हैं, अंदर से भाई, और पढ़ जबर जस्ती का कोई फाइदा नहीं, क्योंकि जबर जस्ती एक जगह आप जबर जस्ती कर भी दोगे, तो आगे पांच मिनट बाद आपकी होबी से काउंटर हो जाएगी, आपके जो सौक है, यहाँ पर आपको सौक लिखा एको टीरिज्म, यहाँ पर फोरेश्टी में इं इंट्रेस्ट है, बर्ड वाचिंग के लिए निकल जाते हैं, जब भी होता है, घूमने निकल जाते हैं, तो आप जो भी है, जैसा भी है, अपने हिजाब से सही से बोली, उसमें कोई दिक्त नहीं है, जॉब की बारे में आता है, मुद्धा, पेस्किल्स, रिलेटर इसू ह आप आरेफो हैं, तो मालीची स्टाइटी में आपको 38-40,000, 45 के आसपास मिल जाएंगे, अगर आप मतलब लड़की हैं, तो आपको थोड़ा एरिया, सिक्यूर एरिया दिया चायका चॉप के लिए, मेल हैं, तो आपको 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 थोड़ा हार्थ एरिया मिल जाता है, लेकिन आप ऐसे आरेफो आपको गॉलियर, इंदौर, भोपाल, इस टाइप की सिटी तो नहीं मिलने वाली भाई, एक्सेशनली मिल जाए अलग बात है, लेकिन आपको रूरल एरिया ही मिलेंगे, हो सकता है, आप बिलॉक या तैसील लेबल पे आपको घर मिल जाएगा, आ आप वहां रह सकते हैं, तैसील लेबल पे जनरली एजुकेशन सिस्टम ठीक ठाक है, तो आप अपने बच्चों को वहां पढ़ा सकते हैं, वो एक मुद्दा रहेगा, कि मान लीजे, मैं आप लोगों की टीचिंग कराता हूँ, तो मुझे गालियर में सुबदा हैं, की जॉब मिल रही है, और चालीसजार ना सही, अड़तीसजार सही, अगर मुझे गालियर में मिल रही है, तो मैं क्यों आरेफो की पोस्ट जोइन करूँ, यहां कमस कम मेरे वहचों का फ्यूचर बन सकता है, फेबली के पास हूँ मैं, जबकि वहां पता नहीं, मैं गालियर से हूँ, मुझे सियोनी, सतरपोर कहीं डाल रखा है, खंडबाब, सिंदबाडा कहीं भी डाल दिया मुझे, तो मैं अबहां से आना जाना यह चीज़े नहीं हो पाती है, मालो मैं घर में अकेला हूँ, भाई बेहन की साधी हो गई या हो जाएगी, तो मैं अकेला हूँ गाला घाट में करनी है, और मैं रहते हैं, कैसे मैंटेन करूँगा मैं, तो बहुत सारी इसू हो जाते हैं, तो उनको थोड़ा बहुत देखिए, क्या किया जा सकता है, हलाकि इन पर स्टेट लेवल पर ऐसे कुश्चन थोड़े कम ही पूछते हैं, यह कोई आप से नहीं प ट्रम्प को कूट देना चाहिए, ट्रम्प को बाइडन को कूट देना चाहिए, पुतिन को नुकलियर दे मारना चाहिए, रसिया को उसके यूएस के उपर, यूएस को नुकलियर बॉम इटली को दे देना चाहिए, अर्मेनिया और अजर्बैजान के बीच में लड़ाई ह यह हमारे क्या इंट्रेस्ट है यह सब बातों से यहां स्टेट पेसी में कोई लेना देना नहीं है यहां पर पेसी कली यह लोग यह मान के चलते हैं कि जो इस्टूडेंट आ रहा हैं इनके पास उनकी एक लेवल से उपर समझ नहीं है तो वो नॉर्मल उसी स्फियर में डिसक प्शने लगे तो सौ मैंसे शूड wedge स्थिजट पे कुस्ट समझ में नहीं आएंगे आदे करो इन यहीं समझ में नहीं आता है कि यूकरेयन रसिया बार हो रहा है इसमें रसिया के क्या points है और व्रस्ट आं संट चाहिए यह नहीं हो ऐसी एक लेवल से जदा इन जीज़ों पर नहीं जाते हैं। तो हमें उतने में उस एंगल पर जाने की हमें भी जरुवत नहीं है हाँ अगर आप UPSC वगर है क्योंकि आप मेंसे काफी ऐसे एसे एस्पिरेंट्स हैं already QPSC दे चुके हैं, काई बार दे चुके हैं, रेटें दे चुके हैं, इंटर्विव दे चुके हैं, इस टाइप के लोग अगर वहां इंटर्विव पैनल में पहुंचते हैं, या फिर आपने बोल दिया, आप IIT, कि बेच्चिव से हैं, रूड़की से हैं, किसी IIT, IAM से हैं, या किसी प्रिस्टिजियस कॉलेज या यूनिवर्सिटीज हैं, तो आप से उमीद करके चलते हैं, कि आपका लेवाल एक ठीक ठाक लेवाल होगा, तो आप से एक्सप्रेक्टिशन उनकी बढ़ जाती, तो आप से थोड़ा बहुत ऐसा पूछा जा सकता, अधर वाइज वो नहीं पूछेंगे, फिर मैंन मुद्धा वही है कि फूरिस्टी का एक इसुआ जाता है, आप मैंसे काफी लोग हैं जैसे कि बूला कि हमें इको ट्यूरिज्म पता है, एक सिंपल सा सबसे पहले वो बवाल कर लेते हैं, अच्छा आप फूरिस्टी क्यों जोइन करना चाहते हैं, तो फिर आप म अच्छी नेस्नल पार्क वायलाइफ संचुरी में गए थे, तो आप कोई ना कोई कभी का फियार घूम ही होते हैं, तो बता देते हैं, फिर बोलेंगे अच्छा वहां पर क्या क्या देखा आपने, अब आपने बोला यह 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 देखे हैं, तो अच्छा MP स्टेट बर् अधर ले लद्दा गूमायों, आपने बोला तो फिर आप सब्सक्राइब, अच्छा है माचल का स्टेट बर्ड कुन सा है, भाई आप ने गूमे तो क्या होगा, वो जो CF है, वो तो गूम चुका है ना भाई, वो लगबग सभी स्टेटों में गया है, ट्रैनिंग के दौर पूरे टूर करा दिये जाते हैं, उसे पता होता है, अच्छा च्छा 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 का स्टेट अनिमल कुन सा है, स्टेट बर्ड कौन सी है, तो अगर आप उस एरिया में गूमने गए हो, और आपने उसे यहां इंटर्व्यू में अगर आप उसे यूज कर रहे हो, तो उस स्टेट के बारे में थोड़ी बेसिक, जिस एरिया में गए, स्टेट की छोड़ दो, कम सकम जिस एरिया में गए हो, नेसल पार्क है, वाल लाइप सिंचुरी है, वहां पर पांच-दस प्लांट एनिमल्स, जिनने देखा है, आपने उने बता दीजिए, क्योंकि आपने फो उसमें गए हो तो साइद आप साप पूछने के इस्टेट, उसका इस्टेट बर्ड्स या प्लांट की का नाम क्या है, आप में से काफी कंडिडेट ऐसे भी हैं, जो फोरेस्ट डिपार्टमेंट से ही है, जो फोरेस्ट गार्ड लेवल पे है, वो रेंजर और एसी आफ के लिए प्रप्यार कर रहे हैं, जैसे ओर नहीं हो, किसी लिड़की के नमबर है, ठीठाक नमबर है, वो आरम से एसी अफ बन सकता है, उमीद है, अब ऐसे कंडिडेट जो है, वो फोरेस्ट डिपार्टमेंट से हैं, तो उनका पूरा का पूरा जो इंटर्व्यू है, वो फो कोई नहीं पूछेगा कि तुम फोरेस्ट में क्यों इंटरेस्टेट हो, और फो क्यों बनना चाहे तो, एसी अफ क्यों बनना चाहे, भाई उसका फील्ड है वो, इंटरेस्टेट हो, उसका होने का कोई मुद्द ही नहीं बचता है, ये कुश्चन उससे पूछा जाता है, इसका background नहीं है, चो civil engineer है, hobby उसकी अलग है, professional अलग है, काम कहीं और कर रहा है, और forestry में जॉब ले रहा है, तो यहां पर बनता है का भाई, तुम इतने घूमे फिरे हो, फिर forestry में ही क्यों है, यह question कि मैं nature के लिए काम करना चाहता हूँ, public भलाई, यह चीज़े नहीं जलती ह है, आप valid point देखिए, nature के लिए अगर काम करना चाहते है, तो इतना माथा पच्ची करने ही क्या चाहता है, बहुत सारी NGOs है, WWAP है, Bombay Natural History Society, BNHS है, और भी बहुत सारी NGO है, आपको अपनी खड़ी करने की ज़रूत नहीं है, आप उनके साथ जाए, आराम से काम करिए, 15-20 दिन महीने बार, उनमें जो आपकी progress है, पैसा भी है, और progress भी है, वो forest department की compare में जएदा है, और अगर आप वहां काम अच्छा करते हो, तो वहां पर तो आपको national level पर, Asia level पर, काम करने का मौका मिलेगा, तो वो भी angle है, तो आप ऐसा नहीं कहमें nature में यह जाना है, तो उसके अग आप अंसर नहां रखिए, इसमें यह भी आता क्योंकि काफी लोग हैं जो preparation करते हैं तो उनसे पूछ ले जाता है, आपने civil भी दिया होगा MP में, civil में क्यों नहीं जाना चाहते हैं, या आपने बोला नहीं मुझे forestry देना है, अच्छा तो फिर आपको civil में क्यों नहीं जा था, कि भाई UPSC आपने दी है, उधर क्यों नहीं गए तो भाई गए थे, हुगा नहीं उधर, try पूरी वहीं थी, कोशिस तो पूरी थी, में भी लिखे, लेकिन उतने marks नहीं आपाए कि हम लोग clear कर पाए उसे, वहाँ पर फोल्ट लायर रही हैं, और interview भी दी हैं, लेकिन मार्क्स कहीं नहीं में कम रहे हैं, कि हम लोग interview final cross नहीं कर पाए, जो भी region है, जो भी है, सीधी खुली किताब है, सीधा सीधा बोली है, बस ही है, सीधा बोलने का मतलब ऐसा नहीं है, का बिलकुल ही सीधा बोल दो, थोड़ा इस sense में बोला जाए, कि वह normal way में हो, ऐसा नही कि आओ दोस्त हम तुम्हें पूरी जानकारी बताते हैं, इतना भी बिलकुल frankly नहीं होना उनसे, फिर forestry से related जो दुनिया भर की current information है, जैसे कुनों है, कुनों में जैसे भी चीता है, ये एक टाइप से intercontinental introduction है, प्रोजेक्ट का नाम क्या है, कहां से चीते, कितने आए हैं, अब लोगों से मोख में भी ये पूछ लेते हैं, तो भाई अजीब से answer आते हैं, भाई किस किस country से कितने कितने आए हैं, कहां से आए हैं, प्रोजेक्ट का title क्या है, यहां introduce करवाए गए हैं, अभी कितने जिन्दा हैं, कितने मर गए, तो चार के नाम याद रह जाएं तो बढ़िया नाम ना रहें, कोई दिक्कत नहीं, sorry बोलके आगे निकल सकते हो, हर चीज जानकारी हो जरूरी नहीं है, लेकिन कम सकम basic idea हो, कि कहां कहां से आए, कितने आए हैं, ऐसा नहीं कि भाई, साउथ अफरीका, केन्या, एथोपिया, जो भी बोलना है, आप प्रोपर तर अपर काम कर लो, फिर उसमें ये भी मुटाता है, कि अच्छा भाई, कूनों में ही क्यों है, अधर भी तो हो सकते हैं, राजस्तान में कर देते, कूनों ही क्यों है, राजस्तान में भी तो बहुत सारे national park, वाल लाइफ सेंचुरिय हैं, जो लगी हुई है, च्छत्यस थी, या कुछ लोगों ने जैसे बोल दिया, वहाँ human settlement ही नहीं थी, तो भाई, ऐसे लंबी छोड़े फिकना नहीं है, पता होता है, news paper आते है, सबी पढ़ रहा होते है, वहाँ आए दिन ये होता है, ये गाउं को resettle किया गया, उस गाउं को resettle किया गया, तो idea सब को होता है और ऐसा संभा भी नहीं है किसी national park में कि जहाँ पर population पहले से human habitat नहीं हो, तो उसे वहाँ introduction के पीछे कुछ region है, इस वज़े से वहाँ पर है, देश के other हिस्तों में नहीं है, region other top carnivore भी हो सकते है, food chain के भी है, temperature के भी हो सकते है, location wise है, इसकी किन्या से temperature range का भी issue हो सकता है, ब एक बार उनके खुद के region पढ़ो, सही से google करो, news पढ़ो, चीजें अलजाएं हैं आपको, जब यह reintroduction की बात आती है, तो किवल यहीं नहीं है, इसके अलावा भी MP में forest और wildlife से related बहुत सारी news है, जैसे जो गौर बाइसन है, क्या बोलते है, जो अपने जंगली भैसा है, उ से दूसरे में relocate किया गया, कुछ-कुछ 36 गड़ से इधर relocate किया गया, अपने wildlife corridor के काम चलना है, जैसे सतपुड़ा, wildlife सतपुड़ा जो है, निशनल पार्क है, उसे patch से और mail घाट से जोड़ने का काम किया जा रहा है, बाव बाव ट्री है, जो कहीं नहीं होता अदेश में मतलब ऐसा नहीं कि और नहीं है, कुछ जगह और भी है, लेकिन MP में अपनी आद हार डिस्टिक में है, उन्हें गवर्मेंट को पता नहीं, किसी को जड़ा आइडिया है नहीं काभी काफी टाइम पहले के हैं पिर, दो को काटके है, हैधरबाद वाला बिजनेस मैंने वो का कास ब्लांट करने के लिए, फिर कुछ लोग एक्टेव होते हैं और उन्हें बापे सुलाइब भाई ऐसा क्या से कर लोगे, सबकी प्रॉपर्टी है यह, वाव अपना नेटिव नहीं है, मैड़ा कास कर वाले रीचन का है, उधर उखता है, अपनी यूनिक लिए वहां MP का एक टाइप से यह बोल सकते हैं कि वह ऐसा यूनिक पॉइंट है कि MP गवर्मेंट उसे यूज करके एक टाइप से इकोटी रिजम का वह बना ले, हमें पता पड़ा हम खुद सोच रहा है, चलो निकल लेते हैं भूमने के लिए, तो यूनिक पॉइंट है, जिसके नाम पे आप यूकोटी रिजम कर सकते हैं, तो यह जो निउज चल रही है, कहां पर क्या चल रहा है, कहीं पर पैंगोलिन की पूचिंग कर दी गई, कहीं टाइगर जो है, उनमें अपस में लडमरे विचारे मर का है, एक दूसरे को मार डाला, तो यह इस टाइप की जो निउज है, टाइगर पूचिंग की निउज है, उन्हें एक बार कुछ यदा नहीं कर सकते हैं, तो गूगल पर दिख लिजिए, गूगल फूरेस्ट प्लस वाइल लाइप प्लस इन्वाइरमेंट प्लस क्लाइमेट चेंज टाइप के गूगल करिए, दुनिया भर की निउज आएंग को नहीं है, उनको पढ़िए, फूरेस्ट पार्डमेंट के उनका आप नहीं कर पा रहा वहां, वो भी है, तो उन निउजों का आप कम सकम एट लिस्ट हुने है, एक लेबल तक टाइकर यह है, प्रोजेक्ट टाइगर है, जिसका भी हाल फिलाल में डाटा एक्जक्ट तो लेकिन एक बेसिक आइडिया है, तो उस पर थोड़ा बहुत देख लीजिए, इसके अलावा आपने क्योंकि फूरेस्ट इसमें पढ़ी है, हाँ एक और मुद्दा होता है, आप मैंसे जैसे बोल देते हैं कि कैसे प्रपरिशन की है, बला हमने भाई सेल्फ की है, सेल्फ के बहुत सारे एसपेक्ट हैं सल्फ क्रपरिशन के, माल लेजिए, मैंने विजन आईएस के मैंस की टेस्ट सीरीज किसी परसन ने जोइन की, उसने उसकी मैंन की डेलाग देकर के किलासे जोइन की, मैं उसके साथ बैठ गया, भाई, बीस पचीस अजार ले लो, मैंने उसके न सिलेक्शन हो जाए, और मैं बोलूँ कि मैंने सल्फ परपेर किया, तो भाई, किस बात का सल्फ किया, मैंने, जिसने पे किया, किसी किलास को चोइन किया, और जिसने नहीं किया, उसमें फरक क्या, कि भल, फी देने का फरक हुगा न, मैंने नहीं दी, उसने दी, लेकिन सल्व एक ही हो गई कि हमने मार्केट में पॉलिटी के लिए हमने किसी की मदद नहीं ली हमने मार्केट में जैसे एक्षमी कांत है उस टाइब की बुक पड़ी है जियोग्राफी के लिए सब कुछ रो है मेरे पास रो को मैंने अपने हिसाब से पढ़ा, समझा, नोट्स बनाए थोड़ी बहुत कोचिंग क्लासेश वगरे की मदद ली वो चल गई यहां जब मैं किसी के सीधी कॉपी मार दूँ और वहां पर मैं आकर सेल्फ बोल रहा हूँ तो देखो बोलने में कुछ नहीं जाता है लेकिन सामने अगर आप इंटर्व्यू पैनल में भी यह बोला है तो सामने वाले को समझ में आता है कि आप क्या कहना चाहते हो, कहां ताकर वो एक टाइप से आपकी ग्रेडिविल्टी पे भी कुश्चन मार खा जाता है कि आप कर क्या रहा हो और उसे सल्फ नाम दे रहा हो एक थोड़ा वो आजकल पॉपॉलर ही होता है कि सल्फ किया सल्फ किया तो फिर वो उसमें लोग बह जाते है फिर क्यों कि फोरस्टी की है तो फिर फोरस्टी से रेलेक्टिड कुश्चन पूछी लेते हैं कि फोरस्ट कुछ नहीं है तो सिंपल सा फोरस्ट अच्छा नर्सरी क्या होता है थोड़ा डेफिनिशन जो है फोरस्ट नर्सरी की उसे एटलिस्ट पाद लो आप से सीधी डेफिनिशन नहीं पूछागी बड़ आपको कमसकम एक पता हो कि हम लोग फोरेश नर्सरी के मतलब एक ऐसा इंकलोज एरिया होता है जिसमें हम लोग नए प्लेट पौदों को वहाँ पर बीजीज लगा के कटिंग अटिंग करके हम लोग पौध उगाते हैं नर्सरी के टाइप कितने टाइप क्यों होते हैं तो टाइप है वगर है देखलो प्लाइनटेशन कैसे करते हो स्क॥ायर, रक्टैंऐलर को इंकोंसियन, ट्रेंगूलर लेनियर यह जो है उन्हें देख लो आप से जे एफेह सब्दों क्मराइज क्या है फोरेश्ट स्रेटिफिकेशन वही कि हम लोग इतने लंबे टाइम से काम कर रहा है फिर भी फोरेश्ट हम लोग फोरेश्ट एरिया कवर को बढ़ा नहीं पार फोरेश्ट एरिया कवर उनके बीच में क्या डिफरेंस है उस चीज को दिख लो इसमें वायल लाइफ कॉरीडुर का बताई चुकह हूँ मैं कमपा प्लान्टेशन है इसमें जैसे अवी आजकल कमपा का एक नीूच में चलना था diamond diamond जो mining है एक एरिया था तो उसे diamond mining के लिए दिया जाना था लेकिन उसके लिए forest advisory committee जो ministry of environment forest or climate change है उसके regional offices होते है तो यहां से उसे पूछ उनसे request की गई थी लेकिन उन्होंने divergen की permission नहीं दी तो उससे related चीज़े है टाइगर डेट्स है टेरिटोरियल फाइट में पैंगोलिन पूचिंग है वाइल लाइफ क्राइब कांट्रॉल बीरो है इनके बारे में थोड़ा बहुत देख लीजिए deforestation में बुरानपुर का किस बताई दिया है forest right act इनके पीछे कहीं न कहीं forest right act या one अधिकार अधिकार अधिनियम है बो भी कारण हो सकते हैं तो हमेशा यहीं नहीं है कि लोगों ने जंगल साफ कर दी है उस पर कबजा करने लगे ऐसे हो गया यह है forest department काम नहीं कर रहा है इमान है corrupt है political leadership है बो भी कार रहा है कि भल वहीं नहीं होता है यहां आप किसी politician को गल्या नहीं सकते है आप civil नहीं हो आप उस administrative का पार्ट बनने हो आप हमेशा जो legal जो है administrative और जो legal measure से उसके हिसाब से देखोगे भावनाओं में बहने का यहां काम नहीं है आपको objective होना पड़ेगा वहा तो यहां जो issue है जैसे forest right act के है कि वहां पर वो क politics कई वार हो जाती है तो वह forest right act को as a tool use कर लेते हैं और उस पर अपना दावा करते हैं उस act के कुछ ऐसे provision है जिसकी बचाए से कई वार हमें पीछे आटना पड़ता है forest department को और वहां जाते है तो यह forest right act के provision का भी एक conflict है जिससे दूर किये जाने की जरूरत है और इसे ऐसा नहीं का government नहीं कर रही है forest conservation act 1980 है उसका 2018 में ड्राफ्ट आया था जिसमें इसे थोड़ा regulate किया गया था लेकिन बाद में वो ड्राफ्ट बापस ले लिया गया अभी प्रजेंट में जो forest policy है 1988 उसका draft already standing committee के पास है जो हम लोग उस policy में है और changes करने की कोशिज कर रहा है forest area जो है अपने लंबे टाइम से हम लोग काम कर रहा है हर साल दुनिया वरका plantation project चलते हैं फिर भी हम लोग बढ़ा नहीं पा रहा है तो उसे थोड़ा commercial angle से देखने की जरूबत है बूस्ट अप के लिए जैसे कोई भी area होता है government कर रहे है किसी area में business जैसे communication है पहले government थी बीसेनल प्राइबिट सेक्टर आ गया बहुत कुछ बढ़ गया forestry में भी अगर private corporates ऐसे आ जाए मालो मुझे पढ़ाने में तुम लोगों ने दिमाग कादही कर दिया फीस देनी पा रहे हैं या देनी रहे हैं चूरी बहुत ज़दा कर लेते हैं हमारी दुकान नहीं चल रही है बंद कर दिया हमने अब हम लोग nursery का काम करने लगे काफी higher level पर है तो MP government क्या कर सकती है कि भाई nursery का अपने जो staff है उसे बिजी ना रखके हमारी nursery से खरीद ले हम लोग उनके production per unit production cost से सस्थे में government को दे रहे हैं तो government वो काम करने लगे कहीं plantation का काम करना है अभी plantation के काम government खुदी करती है किसी forest area में plantation करना उसके लिए पांस करोड आए फोरेश अपने government क्या कर दे बोला इस area में plantation करना कौन कितने में करेगा यह यह इस पिसीज करना तीन साल उसको उहाँ पर जिंदा पेड़ चाहिए पांस करोड प्रोजेक्ट को आए थे वो auction करेगा मैंने वोला मैं तो डही में कर दूँगा मैं auction जीती है मैं उसमें डही में करके दूँगा मैं उन्हें तो इस टाइप से plantation जो है work इसमें private sector की entry आ जाए private corporates आ जाए joint forest management के अंदर इस टाइप की कुछ चीज आ जाए तो हम सकते तो यह अपनी एरिया है जहां पर काम किया जा सकता है इस पीडिली जो forest cover और forest area खासकर forest cover बढ़ाने के लिए forest certification है अग्रो forestry और social forestry उनको प्रमूट किया है तो यह जल्दी थोड़ा rapid हो जाएगा इसके अलाबा फिर आपकी hobby वाला है जैसे electrical engineering है देखो यहां पर hobby में वही है कि हमारी limitation है मैं आपसे एक level से जड़ा hobbies में नहीं पूछ सकता मूक में हम लोग try करते हैं एक level तक क्योंकि जतना भी other staff में कुछ already selected IFS हैं ECF हैं तो उनके भी एक limitation है अगर उनका area आपसे match करता है तो वो सेरिया में question पूछ लेते हैं लेकिन तब भी बहुत सारी possibility रहती है क्योंकि हम भी 15-20 minute आता गंटे से जड़ आपको time नहीं दे पाएंगे limitation हो जाती है वहाँ पर अगर आपको मैं दो गंटे दूँगा तो पूरे दिन में चार लोग उपाएंगे तो interview मोख interview के लिए हमें दो चार मंत चाहिए तो अगर हम लोग आपसे आपके academic background पर नहीं पूछ पा रहा है इसका मतलब यह नहीं है का वो नहीं पूछेंगे कोई भरोसा नहीं है का उँट किस करवट बैठे तो अपने academic background को थोड़ा ठीक से prepare करके जाएए फुरिष्टी को एक roughly उपर से एक मोटा माटी आइडिया जो है wildlife का है उसको एक जो current news है उसको ठीक ठाक से prepare करिए वहाँ फितनी की जरुएद नहीं पड़े एक इसू यह और आता है का मानलो मेरे marks का मैं मैं OB-C category में हूँ मेरे marks 240 है तो मैं सुच रहा हूँ कि यार होगा तो है नहीं तो भाई ऐसे मत जाएए आप interview फिलकुल पूरी तरीके से जाएए आप का भले marks कम हो आपके होने ना होने मैं last में 2-4 mark 3-5-10 mark का ही फरक पड़ेगा आपने यही सुचा का मेरा तो होगा नहीं और आप थोड़ा ढीले गए आप से 2 mark नीचे बाला था लेकिन वो ठीक गया cut off में आपको 8 जो भी है आपका 8 और उसका 10-11 का मतलब last में उसने 2-3 mark आप से जाता ले लिए आप cut off से कुछ mark पहले ही cut गए कई बार ऐसा होता है हम लोग जो expect करते हैं इसलिए मैं आप से बोल रहा हूँ कि जब तक last result नहीं आजाता तब तक हरमत मानी यह आपके जो भी mark हो बिलकुल full तैयारी होके करिये एक तो full तैयारी होके करोगे तो उसका फाइदा क्या है पूरी तैयारी से गए ना तो आप जब interview देते हो actual में तो आपको अपनी जो loop कमिया है वो वहाँ पता पढ़ती है सही से तो जब आप second time आएंगे आपकी कमिया आप पहले से पता है आपको आपने तैयारी की है आप दोड़े हो इसलिए आपको कमिया पता थी जिन्हें आपने अप दूर किया जब आप दोड़े ही नहीं हो कमिया पता पढ़ने है कमिया ही कमिया है कहां रह रहे हैं कहां नहीं क्या गड़बड किया आपको पता ही नहीं है तो फिर आप second time में दिक्कते खड़ी होती है तो इसलिए फुल तैयारी के साथ आप ये मानके चलिए कि नहीं मैं बिलकुल दे रहा हूँ पूरी तैयारी के साथ दीजिए नहीं होगा तो क्या हुआ आपको experience तो मिला experience कम थोड़ी है selection नहीं भी होता है कोई दिक्कत नहीं वो experience बहुत कामाएगा आपका तो आप फुल तैयारी के साथ चाहिए कई बार ऐसा होता है कि आप वो जो धीला करके जाते है थोड़ी धीली डाली तैयारी करके जाते है उससे वो दो चार मार्क से वहाँ पर नीचे आ जाते है वो वेटिंग में तो आ जाओगे गमसका तो वो भी वहाँ पर loss होता है technology field से है तो जैसे आपकी जो है आई है जो आज कल चल रहा है AI है चैट जीपीटी वर्चूल ऑगुमेंटेट रियाल्टी मिक्स रियाल्टी 3G, 4G, 5G जो भी आपके आज़ पास technology है android का कौन सा version यूज़ कर रहे हो आप किस company का कर रहे हो कहां की company है अच्छा आप laptop desktop यूज़ करते है तो laptop operating system कौन सा है किस किस type की operating system है लोगों को लेलक्स ही नहीं पता पूछ रहा है operating system कौन सी है तो window और जो अपना apple का है बस m1 जो भी है वही cable है लेलक्स या other जो operating system उनकी idea नहीं है तो कम सकम एक basic idea हो फिर आपकी जो भी है जैसे किसी ने बोला कि भाई मुझे movie देखना पसंद है तो भाई कौन सी movie देखना पसंद है किस general में आप देखते है कौन सी movie आपको सबसे अच्छी लगी डारेक्टर कौन था कौन-कौन थे उसमे कम सकम कुछ तो ऐसा ऐसा थोड़ी मुवी पसंद है बोला बस खतम काम बोला हमें वो बने इस्टोरी याद है तो कम सकम उसके बारे में basic चीज़े देखो diary writing है कुछ इतिहास उसका history first time किसने लिखी क्या मतलब कुछ तो background होगा ना भाई कि इस type से लिखी जाती S.E.S.C. type की डायरियां होती है कुछ डायरियां इस type से फिर्मा सो रखी है ये है बो है फ्लानर कुछ उसका background तो चार दिन खंगा लो क्या है उसका आप yoga करते हैं cricket खिलते हैं cricket के में कौन सा player पसंद है कैसे पसंद है क्यों पसंद है कौन कौन सा है क्या कुछ रूलूल है उसके yoga में दुनिया भर के है उनके बारे में देख रही है आप cooking है पसंद है आपको क्या क्या पका लेते है पकाने के बारे देखो वहाँ पर possible है कि कोई ladies भी बैठी हो तो फिर वो cooking में फिर आपको मिल्कुल उठापटक मचा देगी तो कम सकम पता होना चाहिए कि cooking सौक तो है music singing है कौन कौन सा singer है क्या क्या करता है folk dance में कुछ है आपके area के singing में उनके बारे में आपको क्या जानकारी है तो यह सारी चीज है उनको कम सकम आप at least ठीक वार सही से prepare कर लेजिए दूसरा हम लोगों की अपने limitation है बहुत सारे से area हो सकते है जहां पर हम लोगों ने discussion ना किया हो तब भी कोई issue नहीं है आपके पास दो तीन ऐसे area है जिसमें एक है आपकी hobbies उन्हें आप अच्छे से prepare करिए दूसरा आपके academic है for scholarship एक level तक आएगा एक level से जदा की उमीद नहीं रहती है लेकिन फिर भी आप जितना उसके बारे में contemporary जो knowledge है आपने चार unit पढ़ी है चार unit क्या उसमें बहुत कुछ पढ़ा रखा है तो उसका एक basic मोटा माटी अनमानों बिल्ड की height कैसे measure करते है उसके diameter आपको measure नहीं करेंगे कम कम tool तो पता हो कौन कौन से tool हम लोग height और diameter measurement करने में करते है wildlife census अभी हुई है tiger census अच्छा census के कौन कौन से method है tiger की census कैसे करते है कितने साल बात की जाती है elephant corridor elephant census कब करते है tiger में मेरे female में क्या difference है कहां कहां पर tiger है अपने tiger state है तो अच्छा कितने tiger है भी मैं loin cable गुजरात में होते है गुजरात बाले अपने आपकोनों में नहीं ले आने देना चाहते है क्यों नहीं ले देना चाहते है अगर हम ले आए तो उससे फाइदा क्या है गुजरात बालों को लॉस किया है क्यों गुजराती नहीं दे रहा है कुछ तो points है ना हम loin लेके आ जाएंगे हम loin project चला देंगे अपना चार लेके आएंगे 40 करके हम लोग बैठेंगे पूरा टीरिज में आदा गुजरातियों का जो एको टीरिज में है वो हम लोग यहां loin में खाचाएंगे अभी अगर आपको loin देखना है तो गुजरात ही जाना पड़ेगा चीता जो है वो अपने पास unique है चीता देखना तो बिटा कुनों ही आना पड़ेगा मतलब MP Forest Department, MP Eco Tourism जो है वहाँ पर ही आपको investment पैसा खर्च करना पड़ेगा तो वो अपने पास unique चीज़ है तो उन चीज़ों पर देहम दीजे बगाय की भी और बहुत सारी मुद्दे है आप उन पर तैयारी करिए और next जो में मुद्दा था उसकी structure सबढ़ना देखो वहाँ पर कुछ procedure पहर में कहाँ चारी करते हैं जैसे आप यहाँ पर इंटर्विव से पहले जाओ पहन के जाओ और भी डृजस इसे टेलिवी यहाँ पहुज पहन गया है क्योंकि उनने बहुत अच्छे से experience है भाई उनने बहुत लंबा experience है वहां पर प्रॉपर तरीके से उन्हें किया तो वही उन्हीं के काम को उसी टाइप के काम को दोहरने का कोई मतलब नहीं है पहले सी वहां पढ़ी हो उन्हां आप वाच करिये क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है कैसे पढ़ना कैसे जो एक बेसिक है वो अल्रेडी वहां पर है उस सीरीज को आप वाच कर रही है प्रॉपर तरीके से फिर भी अगर कहीं दिक्कतें आती हैं तो आप बिलकुल पूछ सकते हैं आप सब के अल्रेडी मेसेज बॉक्स आपनी रहते हैं हाँ लेकन यह है कि हमारे एक लिम्टेशन है देखो भाई सीरीज ही बात है कि मान लेजिए आप से फी ली है पांस हजार प्रैक्टिकली पांस हजार फीस ली है मान लो आप सो लोग हो हमारे पास आया पांच लाग वो पांच लाग मैंसे लगभग नब्य हजार के आस पास तो GST कट जाती है पोर्टल चार्जेज अधर चार्जेज कट के वो पांच लाग जो आया था वो हमारे तक पहुंचते पहुंचते पोनी चार के आस पास बचता है फिर वो बैक गरांड की रनिंग कोस्ट है जो आपको स्टेडी माटिरियल दिया जाता कंटेंट डिवलपमेंट की जाता तो वो कॉस्ट हम तक फाइनल पहुंचते पहुंचते जो स्टेट है अपना MP का प्रोजेक्ट है जो आप लोगों का 2020 वाला ये एक्जाम का बैक्स था मालो हमें प्रॉफिट फाइनल लास्ट में पढ़ा है पंद्रह हजार बीस हजार पंद्रह बीस हजार मैं मैं आपकी मोग के इंटर्विव के लिए कौन से टीफो को बला के लिए आजब भई अगर कोई रिटाइड सी एफ है उसकी बेसिक रिक्वार्मेंट है अटलिस उसे आठ से दस जार रुपए पर डे देना होते हैं वो पांच छे इंटर्विव देगा मतलब पर हैड मुझे जा रहा है वो लगवग एक इंटर्विव जाता है धहेजर का क्योंकि दो लोगों को ने बठा लो तीसरा बाद मैं अपने आपको खुद एड्चस्ट कर लेता हूँ जसे तीन का पैनल बन जाए और खर्चा कम हो नहीं तो भई मैं उनी को बठा लूँगा अपने खर्चा कम करने के लिए मैं खुद गुष जाओ बीच में इसके बाद भी जो खर्चे हैं वो कहां से आएंगे भाई लाइट बिल है रेंट है तो नहीं पचता है भाई तो फर्स दिंग है ये जिन्दी चुरी भाई थोड़ी कम करती ना तो कम सकम ये मोग इंटर्व्य हो जाए अधर भाई होता कुछ नहीं है MP वालों के प्रोजक्ट रन करने के लिए पता पढ़ता IFS वालों का फंड डालना पढ़ता है तो फर उससे रिजल्ट ही होता है कि जब उसमें हम लोगों को कुछ नहीं मिलेगा तो फर आपके मोग इंटर्व्य एक लेबल से जएदा बैटर करवाना हमारे लिए संभा भी नहीं है कहां से भाई दूसरे IFS वालों का पैसा अगर इधर लगा जाजाएंगे तो फर IFS वाले क्या करेंगे तो वो आप लोगों के उपर है आप लोग क्या करना चाहते हैं अगर आप लोग मतलब Gerox ये इसी मेकाब में खुष है तो भई खुष रही है उसमें और कोई इसी के कोई इसू है तो आप वहाँ पर पूछी सकते हैं जहां तक मैं स्योर तो नहीं हूं लेकिन जहां तक संभाफ होगा हम लोग रिस्पॉन्ट कर देंगे और अगर इसू रहते हैं तो आप बिलकुल इस वीडियो के नीचे कुष्षन कुष्षन जो भी है चैट बॉक्स ओपन रहेगा आप महाँ पर कुष्षन बिलकुल पूछ सकते हैं तो अगर संभाफ हुआ और जरूरत पड़ी तो नेक्स्ट फॉलओन जो पॉड्कास्ट बन जाएगी उस्वाबोची जाभी टेकल कप लेंगे अपना किम्टी समय देनी के लिए दानिवाद